मौसम खराब होने के चलते प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी युवा संकल्प रैली में भाग लेने के लिए मंडी नहीं आ सके उन्होंने वर्चुली रैली को संबोधित किया बता दें कि ये रैली पहले हमीरपुर जिला के सुजानपुर में प्रस्तावित थी भाजपा के बड़े नेताओं की बैठक में ये निर्ने लिया गया था इसकी जानकारी खुद भाजपा प्रदेशा ध्यक्ष सुरिश्क शिप ने बैठक के बाद दी थी इसका तर्क दिया गया था कि सुजानपुर में बड़ा ग्राउंड है और सेंटर पॉइंट भी है लेकिन बाद में रैली मंडी शिफ्ट कर दी गई मंडी में भी रैली बारिश से धुल गई और पीयम मोदी मंडी नहीं पहुँँच पाए मंडी में भारती जनता युवा मोट्चा के कारे करता और आम जनता इंतजार करते रहे लेकिन रैली बारिश से धुल गई दुपहर बारा बच कर पांच मिनट पर छोटी काशी में तेज बारिश शुरू हुई खराब मौसम की वज़़ से प्रधानमंत्री इस रैली में नहीं पहुँच पाए इसके बाद पिये मोदी न दुपहर बारा बच कर पच्चिस मिनट पर दिल्ली से ही वर्च्वली संबोधन शुरू किया बारिश से बचने के लिए कुछ लोगों ने तो चाते खोड़ लिये और कुछ ने कुरसियों को ही सिर्पर उठा लिया बागी सब वहां रखे पोस्टर सिर्पर उठा कर चलते बने सही माइने में कहा जाए तो लोगों का उत्सा भी बारिश के साथ दुल गया और रैली फ्लॉप साबित हुई हिमाचल से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रहिए EWN24 News के साथ